अंतर्राष्ट्रीय समाचार। जापान ने विरोध के बावजूद फुकुशिमा परमाणु संयंत्र के दूषित जल को प्रशांत महासागर में छोड़ना शुरू किया। जापान ने बुधवार को फुकुशिमा दाइची परमाणु ऊर्जा संयंत्र से रेडियोधर्मी विकिरण वाला दूषित पानी प्रशांत महासागर में छोड़ने का चौथा दौर शुरू कर दिया। समाचार एजेंसी शिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार स्थानीय निवासियों और मछुआरों के विरोध के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की प्रतिक्रिया के बावजूद संयंत्र के संचालक टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर कंपनी ने स्थानीय समयानुसार सुबह लगभग ग्यारह बजकर तीस मिनट बजे रेडियोधर्मी अपशिष्ट जल को महासागर में छोड़ना शुरू कर दिया। पिछले तीन दौरों के समान लगभग 7,800 टन अपशिष्ट जल, जिसमें अभी भी ट्रिटियम, एक रेडियोधर्मी पदार्थ है, लगभग 17 दिन में छोड़ा जाएगा। देश में 11 मार्च 2011 को 9.0 तीव्रता के भूकंप और उसके बाद आई सुनामी से प्रभावित फुकुशिमा परमाणु संयंत्र को कोर मेल्टडाउन का सामना करना पड़ा, जिससे बड़ी मात्रा में विकिरण हुआ। जर्मन रक्षा मंत्री ने यूक्रेन में सेना भेजने से किया इनकार। जर्मन रक्षा मंत्री बोरिस पिस्टोरियस ने यूक्रेन में अपनी थल सेना भेजने से इनकार कर दिया है। एक दिन पहले ही फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रॉन ने सुझाव दिया था कि यूरोपीय देश ऐसा कर सकते हैं। समाचार एजेंसी शिन्हुआ की रिपोर्ट के अनुसार पिस्टोरियस ने मंगलवार को वियना में ऑस्ट्रियाई रक्षा मंत्री क्लाउडिया टान्नर के साथ बैठक के बाद एक संवाददाता सम्मेलन में कहा, जमीन पर सेना उतारने का जर्मनी के संघीय गणराज्य के लिए कोई विकल्प नहीं है। मैक्रॉन ने सोमवार को यूरोपीय नेताओं की एक सभा में कहा था कि हालाँकि यूरोपीय नेताओं के बीच कोई आधिकारिक सहमति नहीं थी, यूक्रेन में पश्चिमी सैनिकों को भेजने की संभावना को इनकार नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि पश्चिम यह सुनिश्चित करने के लिए सब कुछ करेगा कि यूक्रेन में रूस की जीत न हो। चीन में दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन बाजार बना। चीन में कार्बन उत्सर्जन व्यापार बाजार की स्थापना को ढाई साल हो चुके हैं। चीनी पारिस्थितिकी और पर्यावरण मंत्रालय के उप प्रमुख चाओ यिंगमिन ने कहा कि पिछले ढाई सालों में कार्बन उत्सर्जन व्यापार बाजार स्थिर रहा। वर्तमान में वार्षिक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन पाँच अरब दस करोड़ टन है, जो ग्रीनहाउस गैस उत्सर्जन को कवर करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन बाजार बन गया है। चाओ यिंगमिन ने कहा कि चीन के कार्बन उत्सर्जन व्यापार बाजार में विद्युत उत्पादन उद्योग को प्राथमिकता देते हुए दो पूर्ति चक्र सफलतापूर्वक पूरा कर लिया गया है।
अब अपेक्षाकृत पूर्ण संस्थागत ढांचा प्रणाली स्थापित हो चुकी है। राष्ट्रीय कार्बन बाजार सूचना नेटवर्क की स्थापना हुई। पंजीकरण व्यवस्था, व्यापार व्यवस्था और प्रबंधन मंच का काम स्थिरता से चल रहा है। कार्बन उत्सर्जन की लेखांकन और प्रबंधन क्षमता स्पष्ट रूप से बढ़ी है। गाजा की एक चौथाई आबादी अकाल की कगार पर, संयुक्त राष्ट्र अधिकारी। संयुक्त राष्ट्र के एक संगठन के एक वरिष्ठ सहायता अधिकारी ने चेतावनी दी है कि युद्धग्रस्त गाजा की एक चौथाई आबादी अकाल की कगार पर है। गाजा में संयुक्त राष्ट्र की सहायता एजेंसियों से उपलब्ध रिपोर्टों के अनुसार मानवीय मामलों के समन्वय के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के समन्वय के निदेशक राजेश राजसिंघम ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को आने वाले दिनों में पट्टी के खतरे के बारे में सूचित किया है। संयुक्त राष्ट्र के वरिष्ठ सहायता अधिकारी ने सुरक्षा परिषद को सूचित किया है कि गाजा पट्टी में लगभग पाँच लाख छिहत्तर हजार लोग भूख और अकाल का सामना कर रहे हैं। उन्होंने यह भी चेतावनी दी है कि यदि उचित कार्रवाई नहीं की गई तो व्यापक अकाल लगभग अपरिहार्य हो सकता है। उन्होंने कहा कि उत्तरी गाजा में दो साल से कम उम्र के हर छह बच्चे में से एक गंभीर कुपोषण का शिकार है। बीएनटी की खास पेशकश।